Hey viewers, welcome back my channel Stree Struggle. कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, जो मेरे व्यूवर नए हैं और मुझे पहली बार देख रहे हैं, मेरे वीडियोस को देख रहे हैं, तो एक बार उनसे मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस करा दूं। मेरा नाम छवि है और मैं एक हाउसवाइफ हूँ। मैं U P P C S R O A R O aspirants हूँ। मेरे दो बच्चे हैं, एक मेरी बेटी है वो फिफ्थ क्लास में पढ़ती है और बेटा यू के जी क्लास में पढ़ता है। मेरी शादी को दस साल हो चुके हैं और अभी कुछ ही महीनों से मैंने अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट किया है और मैं अपनी स्टडी जर्नी अपने रूटीन के साथ यूट्यूब पर शेयर करती हूँ, ताकि मुझसे मोटिवेट होकर मेरी जैसी मेरी बहनें, बहुत सारी हाउसवाइफ ऐसी हैं कि जो शादी के बाद अपनी पढ़ाई को छोड़ चुकी हैं या उनकी यही समझ में नहीं आ रहा कि हम अपनी पढ़ाई को कैसे मैनेज करें घर के काम करते हुए। तो वही जो है मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि मैं किस तरीके से मैनेज करती हूँ। शायद उसमें से कुछ आइडियाज़ आपके भी काम आ जाए और आप भी जो है उसको अपनाकर अपने लिए अपनी पढ़ाई का टाइम निकाल सको। और कुछ हमारी हाउसवाइफ ऐसी होती हैं कि बहुत ज़्यादा टैलेंटेड होती है, बहुत ज़्यादा माइंडेड होती है, लेकिन बस इसी वजह से कि टाइम नहीं मिलता और कर नहीं पाते, तो इन्हीं सभी की वजह से वे अपनी स्टडी को कंटिन्यू नहीं कर पाती। और आपको सुनकर बड़ा अजीब लग रहा होगा कि मैंने शादी के दस साल बाद अपनी पढ़ाई को जो है स्टार्ट किया है। जी हाँ, क्योंकि मैं, मेरा मन तो पहले से ही था पढ़ने का, स्टार्टिंग से ही रहा है, लेकिन कुछ परिस्थितियाँ ऐसी हुई कि मैं नहीं कर पाई और अब मुझे लगता है कि मुझे करना चाहिए, क्योंकि मुझे अपने आप से बहुत ज़्यादा गिल्ट महसूस होता था। मेरे माइंड में हमेशा यही बातें चलती रहती थी कि तेरा पढ़ने में इतना मन था और तूने अपनी पढ़ाई को छोड़ दिया और बस इसी मलाल के साथ ऐसे ही जीवन पूरा हो जाएगा और कभी कुछ नहीं कर पाएगी। इतनी मुश्किल से तो जीवन मिलता है और इसमें भी जो हमारी एक ख्वाहिश है उसे भी हमने पूरा नहीं किया, तो फिर क्या क्या फ़ायदा है ऐसे जीवन का। तो बस यही सोचकर जो है मैंने अपनी पढ़ाई को स्टार्ट कर दिया और देखा जाएगा जैसा भी होगा, लेकिन मैंने स्टार्ट कर दिया और मैंने किसी की कोई परवाह नहीं की है कि मेरी शादी को दस साल हो गए हैं तो मुझे लोग क्या बोलेंगे। और मेरी एज इतनी हो चुकी है कि एज को लेकर भी बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आते हैं मुझे कि मैम अपनी एज बताइए। तो आज मैं आप लोगों को अपनी एज, रियल एज बता रही हूँ। मेरी एज थर्टी फाइव हो चुकी है और मेरे पास जो है अभी दस साल हैं। अब दस साल कम नहीं होते, फोर्टी फाइव तक जो है हम लोग एग्ज़ाम दे सकते हैं, क्योंकि हमारे पास कास्ट सर्टिफिकेट मिलने की वजह से पाँच साल की हम लोगों को छूट भी मिल जाती है। तो फिर अगर हमारे पास दस साल हैं तो हम इन दस सालों का यूज क्यों ना करें। इंसान तो मेहनत करके एक एक महीने में, दो दो महीने में, चार महीने में जो है पता नहीं क्या से क्या कर लेता है, और हमारे पास तो फिर भी दस साल है। और हम ऐसा क्यों सोचें कि दस सालों तक हमें करना होगा। साल छः महीने, एक साल, दो साल के अंदर अंदर शायद हम अपनी मेहनत के बलबूते पर अपनी कामयाबी को हासिल कर लें। तो यही सोचकर जो है मैंने अपनी पढ़ाई को स्टार्ट किया है।
और आज ये सब मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि ताकि आप सब भी जो थर्टी प्लस हो चुके हैं, थर्टी टू प्लस हो चुके हैं, वो जेंट्स भी हो सकते हैं और हमारी जो है वुमेंस भी हो सकती हैं। तो सब ये सोच लेते हैं कि नहीं अब नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं है। जब मैंने स्टार्ट किया है तो आप भी कर सकते हैं। और वैसे भी कहते हैं ना, जब जागो तभी सवेरा। तो बस हमारा सवेरा अभी हुआ है तो हम अभी से जो है अपना स्टार्ट कर रहे कर दे रहे हैं और आप लोग भी शायद मोटिवेट हो पाओ मुझसे। तो जी अब बात करते हैं कि मैं अपनी पढ़ाई को कैसे मैनेज करती हूँ। तो देखिए, हस्बैंड और बच्चों के स्कूल जाने के बाद और हस्बैंड के ऑफिस जाने के बाद मैं अपने सारे घर के कामों को निपटाती हूँ, जैसे कि हर हाउसवाइफ करती ही है। उनके जाने के बाद फिर मैं कोशिश करती हूँ कि जितना जल्दी मैं हो सके उतना जल्दी कामों को ख़त्म करूँ। और फ़ोन से भी मैंने दूरी बना कर रखी हुई है सोशल मीडिया से। वैसे तो देखो मेरे अकाउंट्स हैं, ऐसा नहीं है कि मेरे अकाउंट्स नहीं हैं सोशल मीडिया पर, लेकिन मैं जो है उनसे उतना ही यूज करती हूँ जितना मुझे जितना मुझे ज़रूरत होती है, मुझे उनसे बेनिफिट मिल सके। ये नहीं कि मैं ऐसे ही स्क्रॉल करती जा रही हूँ, शॉर्ट्स वीडियो देख रही हूँ, इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा टाइम जाता है। तो आप हो चाहे मैं हूँ, अगर हमें अपने लिए टाइम निकालना है तो फ़ोन से तो दूरी बनानी ही होगी। सुबह का काम कंप्लीट करने के बाद मैं फिर पढ़ने के लिए बैठ जाती हूँ और मेरे बच्चे जो हैं स्कूल से आते हैं दो बजे, तो मैं कोशिश करती हूँ कि मेरे सारे काम जो है साढ़े दस या ग्यारह बजे तक कंप्लीट हो जाए। जब मुझे कपड़े धुलने होते हैं तो ग्यारह बजे काम कंप्लीट हो जाता है, नहीं तो साढ़े दस बजे हो जाता है। तो जो मेरा जो दो बजे तक का टाइम होता है वो मेरा ही होता है, तो मैं उसे सिर्फ़ और सिर्फ पढ़ाई के लिए ही यूज करती हूँ। ऐसा नहीं कि इधर उधर बातें करने में, ग्रुप बनाकर बातें करने में, इस तरीके से मैं यूज कभी नहीं करती। तभी जो देखे टाइम निकल पाता है, ऐसे तो बिल्कुल भी टाइम नहीं निकल पाता। आपको पता ही है कि हाउस वाइफ के लिए कितना ज़रूरी होता है टाइम मैनेज करना। और बच्चों को स्कूल से लाने के बाद, जैसे कि आप लोग देख ही रहे हो, बच्चों के सारे जो कपड़े वगैरह होते हैं सबको संभाल कर रखना, उनको मतलब कि उनकी जगह पे फिक्स करना, ये सब काम खुद ही करना होता है मुझे, क्योंकि मैं अकेली हूँ, कोई दूसरा बंदा तो है नहीं कि आएगा करने के लिए। और ये सब करने के बाद जो है फिर मैं उनको कुछ खाने पीने के लिए देती हूँ। बच्चों का जैसा मन होता है उनके ऊपर डिपेंड होता है, कभी खाना भी बनाना होता है, कभी नहीं भी बनाना होता है। बच्चे कुछ ऐसा ही खा लेते हैं, फल फ्रूट भी खा लेते हैं, दूध भी पी लेते हैं, तो ऐसा भी करते हैं बच्चे। तो इस उन्हें जो भी देना है वो दे देती हूँ खाने के लिए। फिर मेरे बच्चे जो हैं एक से डेढ़ घंटा बैठकर टीवी देखते हैं दोपहर में। आने के बाद आते ही मैं भी फोर्स नहीं करती कि नहीं तुम्हें अब पढ़ना है। बच्चे हैं स्कूल से देखो आठ सात आठ घंटे में आए हैं तो उनका भी माइंड जो है फ्रेश होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ज़्यादा प्रेशर डालने से कोई मतलब नहीं है। तो उनको खाना पीना देकर मैं बैठा देती हूँ उनकी जगह पर और वे एक से डेढ़ घंटा जो है फिर अपना अपना आराम से टीवी देखेंगे। और मेरे बच्चे अब इतने बड़े हो गए हैं कि अगर मैं बोलूँगी मुझे डिस्टर्ब नहीं करना तो वो मुझे डिस्टर्ब नहीं करते हैं, क्योंकि बच्चे काफ़ी बड़े हो गए हैं। तो मेरा फिर जो है सेकंड स्टडी स्लॉट होता है इसी तरीके से।
पाँच बजे तक होता है मेरा। मेरे बच्चे आ जाते हैं ढाई बजे तक। ढाई बजे से आप ये मान लो कि तीन बजे तक मैं उनका खाना पीना सब कुछ करवा देती हूँ जो मुझे करवाना होता है। आधा घंटा लगता है और उसके बाद जो है मैं बैठ जाती हूँ पढ़ने के लिए तीन बजे और तीन बजे से पाँच बजे तक का टाइम मेरा होता है। फिर मैं पाँच बजे उठती हूँ, बच्चों को दूध वगैरह जो देना होता है वह सब कुछ करती हूँ और फिर जो मेरे शाम के काम होते हैं वे स्टार्ट होते हैं। जैसे कि शाम को झाड़ू लगाना, वो मैं डेली ही करती हूँ, तो वो झाड़ू जो है मैं लगा देती हूँ। और उसके बाद जैसे कभी-कभी मन होता है तो थोड़ा बहुत जो है बाहर को भी दस पाँच मिनट के लिए मैं आ जाती हूँ बाहर घूमने के लिए। ज़्यादा नहीं, मैं बस मुश्किल से दस मिनट, दस मिनट से ज़्यादा कभी नहीं होती। थोड़ा सा माइंड फ्रेश हो जाता है, थोड़ा बच्चे भी आ जाते हैं तो अच्छा लगता है। उसके बाद मैं फिर बच्चों को बैठ जाती हूँ पढ़ाने के लिए। अब बेटी तो काफ़ी बड़ी हो गई है, उसको ऐसा नहीं होता कि उसके पास हमेशा बैठना ही होता है। कुछ चीज़ें जो उसे समझ नहीं आती उसको समझा देती हूँ। बेटे को होमवर्क वगैरह जो है कराना होता है, बताना होता है, वो मैं भी करा देती हूँ और मेरी बेटी भी करा देती है, क्योंकि बेटी फिफ्थ क्लास में पढ़ती है तो यूकेजी का उसको जो है सब कुछ आता ही है। तो फिर भी मुझे देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो मैं खुद ही देखती हूँ अपने बच्चों को। अभी मैंने कोई ट्यूशन भी नहीं लगवाया है। उसके बाद जो है फिर मेरी शाम की शाम की पूजा का टाइम हो जाता है और उसके बाद मैं शाम की पूजा करती हूँ, क्योंकि मैं घर पर अकेली हूँ तो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी ही होती है। पूजा, संध्या, आरती सब कुछ, सारे काम मेरे ऊपर ही हैं, तो वो सब जो है मैं अपने निपटाती हूँ। और फिर आ जाती हूँ मैं शाम का खाना बनाने के लिए किचन में। और शाम का रूटीन तो मेरा कुछ इस तरीके से होता है रात के डिनर का, कि अगर मुझे थोड़ा खाना जल्दी बनाना होता है तो मैं खाना बना लेती हूँ और उसके बाद काम करने के बाद अपनी पढ़ाई को करती हूँ। और कभी-कभी ऐसा होता है कि मुझे खाना जल्दी नहीं बनाना होता, हस्बैंड लेट आते हैं तो आठ बजे मैं खाना बनाती हूँ, तो उससे उससे पहले मैं जो है छः बजे पूजा करने के बाद अपनी पढ़ाई को जो है जब तक कर लेती हूँ, एक से डेढ़ घंटा। तो यही होता है मेरा स्टडी रूटीन। I hope आपको पसंद आया हो। अगर आपको पसंद आया हो और वीडियो किसी भी वजह से अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.